आज आपके लिए लेके आई हूँ चाय के साथ खाने के लिए Khari की रेसिपी, जो आप घर पे बहुत ही बढ़िया बनाएँगे। और लेयर्स देखिए आप कितनी बढ़िया से इसमें लेयर्स आई हैं और बनाना बहुत ही आसान है इसको, कोई मुश्किल नहीं है कि आप देख रहे हो इसको बनाना बहुत ही हार्ड है, ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ईजी रेसिपी है। ये देखिए पास से आपको दिखा रही हूँ और देखिए यहाँ पे इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितने क्रंची बने हैं ये, चाय के साथ ये बहुत अच्छे लगते हैं, चाहे इसको सॉस के साथ खाइए आप। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। यहाँ पे दो कप मैदा लिया है मैंने, छान लिया था इसको पहले। अब मैदा इसमें डाल दिया है, इसमें डाल देती हूँ मैं आधा चम्मच अजवाइन का। तो अजवाइन का टेस्ट इसमें बहुत बढ़िया आता है, तो उसको क्रश करके डालेंगे ताकि फ्लेवर इसका उभर के आए अच्छे से। इसी के साथ अब यहाँ पे डाल देती हूँ मैं आधा चम्मच यहाँ पे नमक डाल देते हैं और यहाँ पे इसको देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करने के बाद इसको हम मोइन करेंगे। तो मोइन करने के लिए यहाँ पे मैं डालूँगी ऑयल, आप चाहे तो इसमें घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो दो चम्मच मैं घी यहाँ डाल रही हूँ, सॉरी तेल डाल रही हूँ। और इसके बाद इसको अच्छे से आ, हम मोइन कर लेंगे। तो यहाँ पे मसल मसल के अच्छे से कर लें। जब मुट्ठी बननी शुरू हो जाए तो यहाँ पे इसका मतलब जो हमारा मोइन है वो सही है। अब उसके बाद यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक सेमी सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। देखिए मुट्ठियाँ बन रही है, तो सेमी सॉफ्ट डो तैयार कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो यहाँ गूंद लेते हैं आटे को फटाफट। देखिए आपको मैं पूरा दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ आए कि कैसे आटे को गूंदना है, एक साथ पानी नहीं डालना है। एक साथ डालेंगे तो कहीं जा बहुत ज़्यादा गीला हो गया तो फिर आपको इसमें और ज़्यादा आटा डालना पड़ेगा और फिर वो क्वांटिटी बढ़ती जाएगी, फिर रेशियो सही नहीं रहेगा। इसीलिए हम जो है आपको बोलते हैं कि थोड़ा थोड़ा पानी डालना चाहिए, फिर आपको इस तरह से बनाना चाहिए। देखिए आटा मैंने यहाँ पे लगा के तैयार कर लिया है, सेमी सॉफ्ट आटा है यहाँ पे ये। इसके बाद इसको मैं थोड़ा सा ना हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के इसको ग्रीस करके रख दूँगी ताकि आटा सूखे नहीं। और इसको एक ढक्कन से ढक के रख देती हूँ पंद्रह से बीस मिनट के लिए साइड में। तब तक एक हम स्लरी तैयार कर लेते हैं, यानी साटा तैयार कर लेते हैं। तो दो चम्मच यहाँ पे देसी घी मैं ले रही हूँ, आप ऑयल में भी बना सकते हैं इसको। तो देसी घी यहाँ मैंने लिया और दो चम्मच यहाँ पे मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर, आप अरारोट भी ले सकते हैं इसकी जगह। और दो चम्मच यहाँ मैदा लिया मैंने। अच्छे से मिक्स करना है, इसकी स्लरी तैयार कर लेनी है मैं एकदम, जैसा कि एकदम ये थोड़ा सा गीला हो ऐसे करना है। तो घी कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा और घी डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने देखिए स्लरी इसको तैयार कर लिया, अच्छे से एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार किया है। अब देखिए पंद्रह से बीस मिनट बाद यहाँ पे आटा सेट हो गया, तो उसको थोड़ा सा मैंने मसल लिया। उसके बाद इस तरीके से इसको रोल करके थोड़ा सा गोल कर रही हूँ। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने रोल कर लिया। अब इसको ना मैं चार पार्ट में डिवाइड कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं नाइफ़ की सहायता से इसको काट काट ले रही हूँ। प्लेन सरफेस ले लें और उस पर काटें तो बहुत ईजी से आपकी एक बड़ी बड़ी जो लोई है वो तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए लोइयाँ मैंने जो है वो काट ली है, यहाँ पे चार बड़ी बड़ी कटी है इतने में। और इसी से ही बहुत सारी Khari आप बना के तैयार कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि ये आ, थोड़ा सा ही है, चार लोई दिख रही है तो उसमें क्या बनेगा। मैंने इतनी सारी जो है ना प्लेट में इतनी थी और जो अल, अलग से थी वो बहुत सारी थी। तो यहाँ पे इस तरीके से इसको रोल करके और थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करके यहाँ पे इसको हम एकदम पतली जो है ना एक रोटी तैयार करेंगे, थोड़ी सी बड़ी और एकदम पतली। तो यहाँ पे देखिए बहुत इजी है बनाना, बस पतली पतली एकदम रोटी बना लीजिए। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे एकदम पतली रहेगी। पतली रहेगी तो आपकी Khari बहुत ज़्यादा क्रंची, सॉफ्ट और फ्लेकी बनेगी, काफ़ी ज़्यादा उसमें परतें आएंगी। तो देखिए एकदम पतला मैंने यहाँ पे बेला है। देखिए ये फ़र्श भी देखिए आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे बस अब इस तरह से जो है सारी रोटियाँ जो है ना बना के तैयार करनी है। चारों आटे की तीन बची हैं लोइयाँ, तो तीनों की मैं इस तरीके से बना के तैयार कर लूँगी। अब इसको प्लेट में मैं थोड़ा सा प्लेट में मैंने ना सूखा मैदा डस्ट कर लिया ताकि जो रोटी है ना वो चिपके नहीं। इसी तरीके से और भी सा जो है सारी जो तीन लोइयाँ बची हैं मैंने यहाँ पे इसको रख लिया है करके। अब देखिए लास्ट की जो चौथी वाली है ना, इस पे जो हमने स्लरी तैयार की है, जो साटा तैयार किया है, वहाँ पे इस पर अच्छे से ये लगा लेंगे और उसको अच्छे से फैला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैं इसको फैला रही हूँ और इसी से क्या होगा, जो हमारी लेयर्स है ना वो कई कई सारी परतों में खुलेंगी। अब इसके ऊपर हम दूसरी रोटी रख देंगे इस तरीके से। आगे पीछे हो रहा है, कोई दिक्कत की वाली बात नहीं है, वो बाद में सारी सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे इस तरीके से जो एक एक रोटी लगाएंगे उसके ऊपर ये सारा जो है आ, स्लरी हम डालते जाएंगे। उसके बाद इसको अच्छे से आ, लपेटते जाएंगे। देखिए इस तरीके से करते जाना और स्लरी को लगाते जाना है। तो जितनी भी है यहाँ पे देखिए लास्ट वाली रोटी है, इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको लगा लिया और इसके ऊपर भी स्लरी लगा ली है। आप और ज़्यादा इस पर जो है रोटी लगा सकते हैं, जितने भी आटे की बना रहे हैं तो और ज़्यादा परतें आएंगी, लेकिन ज़्यादा परतें हमें नहीं चाहिए। ऐसे ही आप खाजा बना सकते हैं। खाजा को थोड़ा ये थोड़ा सा डिफरेंट है, खाजा को हम रोल करते हैं फिर हम कट करते हैं। अब देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है और इसके ऊपर भी जो जो स्लरी है ना वो लगानी है। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से देखिए स्लरी अच्छे से लगाई है और इसके बाद इसको अब ना इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। देखिए इस तरीके से आगे की तरफ और वो आगे वाला भी इस तरीके से कर देंगे और इसके बाद ना इसको हम बेल लेंगे अच्छे तरीके से। मैं इसको इसी शेप में बेलूँगी। तो यहाँ पे मैं बेल के तैयार कर लेती हूँ। अब यहाँ पे सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसी तरीके से यही शेप में इसको बेल के तैयार कर लिया मैंने। और बहुत ज़्यादा इसको एकदम पतला नहीं किया है, बिल्कुल जैसे हम रोटी का रखते हैं ना उससे थोड़ा सा मैंने यहाँ पे इसको मोटा रखा है। अब इसको कट कर लेते हैं। जिस भी टाइप में आपको लंबी छोटी Khari बनानी है उस तरीके से आप इसको कट करिए। तो मैं स्क्वायर शेप में इसको कट करूँगी, छोटे छोटे स्क्वायर शेप में कट करूँगी, तो ताकि चाय में अच्छे से डिप हो सके और उसको आसानी से खा सकें। आप लंबे लंबे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको कट कर रही हूँ और ये बहुत जल्दी जो है ना इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। जैसे कि और Khari होती है तो आ, उसको कई देर फ्रिज में रखना होता है, फिर इसको लपेटना होता है, फिर फ्रिज में रखना होता है। तो इस तरीके से देखिए ये जो है हमारा ये Khari बनाने का जो ये प्रोसेस है ये तो तैयार हो चुका है। और यहाँ पे मैं इसको प्लेट में ही रख दे रही हूँ सारे जो है। और प्लेट में रखने के बाद इसको साइड में करती हूँ। और तेल यहाँ पे मैंने मीडियम हॉट गर्म किया है। उसके बाद एक एक करके डालते जाएँगे और जितना आ, आ सके उतना ही डालें, एकदम भरे नहीं, नहीं तो परतें नहीं खुल पाएंगी। तो यहाँ पे देखिए अपने आप ही Khari ऊपर आ रही है। तो जब तक हमें इसको नहीं हाथ लगाना है, जब तक ये अपने आप से थोड़ा ऊपर आके सिक ना जाए, एक साइड से थोड़ा सा सिकना चाहिए। तो देखिए अपने आप ऊपर आती जा रही है और इसी तरीके से यहाँ पे सारी Khari बनके तैयार होगी। और परतें देखिए अपने आप खुलेंगी। तो देखिए कितनी सारी परतें अपने आप खुल चुकी हैं और सारी Khari जो है वो अपने आप ऊपर आ गई हैं। तो इस टाइम पे क्या करना है, हम इसको पलट देंगे ताकि पीछे की साइड से भी Khari जो है वो अच्छे से खुल जाए और एक अच्छा सा कलर आने तक इसको हमें फ्राई कर लेना है। एक Khari फ्राई होने में कम से कम 10 से 12 मिनट लगते हैं। तो पेशेंस रखिएगा क्योंकि तभी वो क्रंची होगी और फ्लेक्स उसके अच्छे से आ, निकलेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक बार की Khari जो है वो तो मैं फ्राई कर चुकी हूँ, उनको निकाल लेते हैं एक टिश्यू पेपर पे ताकि जो इसका एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए। तो इस तरीके से यहाँ पे निकाल के इसको साइड में रख लेते हैं और इसी तरीके से बाकी की Khari भी बना के तैयार करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, देखिए कितने इसमें लेयर्स आ रहे हैं। बहुत ही बढ़िया बनती है, स्टोर करके रख सकते हैं आप काफ़ी दिनों तक, ये ख़राब नहीं होगी और एकदम बढ़िया बनेगी, एकदम फ्लेकी क्रंची। तो इसी तरीके से देखिए मैं डालती जा रही हूँ इसमें और जैसा कि ये ऊपर अपने आप आ जाएगी, थोड़ा सा सिकने के बाद फिर इसे हमें अलट पलट करना है और एक अच्छा सा कलर आने तक इसको हमें फ्राई करना है। तो देखिए ये भी अब मैं इसको पलट रही हूँ। तो Khari हमारी बहुत ही बढ़िया बन रही है। बनाने में बहुत ही इजी है, बस आटा आपको अच्छे से लगाना है यहाँ पे और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, सेमी सॉफ्ट करना है, एकदम सॉफ्ट मत करिएगा, नहीं तो फिर ये क्रंची नहीं बनेंगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये भी फ्राई हो चुकी हैं, इनको भी निकाल लेते हैं और बाकियों को भी इसी तरीके से बना के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने कुछ Khari बना के तैयार कर ली है और ये देखिए कितनी फ्लेकी, कितनी परतों वाली दिख रही है। पास से आपको दिखाती हूँ, देखिए कितनी बढ़िया देखने में लग रही है ना। खाने में उतनी ही ज़्यादा क्रंची है, टेस्टी है। आप इसे सॉस के साथ, टमाटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ या जो आलू टमाटर की भंडारे वाली सब्जी बनती है ना उसके साथ भी गर्मा गर्म खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगेगी। और इसको रास्ते में भी आप ले जा सकते हैं सफ़र में। तो ये देखिए आपको पास से दिखा रही हूँ मैं कितने बढ़िया यहाँ पे जो है लेयर्स आए हैं, कितने क्रंची बने हैं ये। जैसे कि देखिए प्लेट में भी रखी हुई हैं, कितनी सारी लेयर्स हैं। तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पे जो है ये Khari बनी है। आप कह सकते हैं एक फ़ैन जैसे हम चाय के साथ खाते हैं, फ़ैन रस खाते हैं, तो ये उसी तरीके का है, बहुत ही बढ़िया। और यहाँ पे मैं देखिए एक तो पास से दिखा रही हूँ, अगर आपको मैं इसको तोड़ के भी दिखाऊँ ना तो ये बहुत ज़्यादा जो है फ्लेकी है, क्रंची है। देखिए कितनी सारी जो इसकी परतें हैं वो दिख रही हैं और ये आसानी से देखिए टूट भी गया है। एक और मैं आपको दिखाऊंगी तोड़ के, देखिए बिल्कुल आसानी से ये एकदम क्रश हो जाएंगी क्योंकि ये क्रंची है, ऐसा नहीं है। देखिए कितने क्रंच इसमें आए हुए हैं। तो आप भी इसी तरीके से बनाइए और मुझे अपने कमेंट ज़रूर शेयर करिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.